Hello everyone, आज हम Escozor का password cabinet और drawer lock में password user and master कैसे change करना है वो देखेंगे सबसे पहले आपका जो default password होगा user के लिए वो है 1234 hash और आपका master password है 543215 hash यह आपका default password है जो आपको manual में लिखा हुआ है अगर आपको इसे change करना है तो सबसे पहले आपको star press करना पड़ेगा 2 second के लिए तो यह red light on होगा उसके बाद आपको master password डालना है 543215 hash अब हम one number प्रेस करेंगे then hash प्रेस करेंगे और नया user password डालेंगे जो है 789789 यह मैं just testing के लिए डाल रहा हूँ उसके बाद आपको hash प्रेस करना है और again second time यह ही password डालना है 789789 hash आपको six digits का number डालना पड़ेगा यह आपका password चेंज हो गया है जो user का password था 789789 hash ऐसे आपका user password चेंज होगा अगर अब आपको चेंज करना है master password आपको प्रेस करना है यह दो second के लिए और आपका जो master password है वो आपको डालना है 543215 hash अब आपको डालना है 2 hash और आपको डालना है नया master password जो होगा 456456 hash second time यही डालना है 456456 hash दो बीप हो गया आपका master password चेंज हो गया आप चेक कर सकते हैं 456456 hash तो यह आपका master password चेंज हो गया अब अगर आपको यह दोनों password को reset करना है factory reset तो आप यह key के मदद से जो box के अंदर आएगा आपको यहाँ पर प्रेस करना है 10 second के लिए और आपका यहाँ पर red light on होगा तो आपका पूरा device master reset हो जाएगा और आपके जो old default password थे उससे आपका open होगा one two three four hash और आपका जो master झालो कैँ मैं तो आपका यहाँ वाम होगा है इसलिवा है झाल नकाश को झालो कर दो Brew और आपका झालो को